में कई ऐसी बातें हैं जो इस Budget को वाकई में नेवर लाइक बिफोर और ऐतिहासिक Budget बनाती है। सबसे बड़ी बात, किसी तरह से इनकम टैक्स के किसी भी प्रोविजन में किसी तरह की कोई बदलाव नहीं, कोई छेड़छाड़ नहीं। ये इस Budget की सबसे बड़ी और सबसे बेहतरीन खूबसूरती है। कई सारे सेक्टर्स में एफडीआई और विदेशी निवेश को लाने की कोशिश, विशेषकर इंश्योरेंस में एफडीआई की सीमा उनचास परसेंट से बढ़ाकर चौहत्तर परसेंट। डाइवेस्टमेंट का टारगेट रखा है सरकार ने पौने दो लाख करोड़ का। वित्तीय घाटा छह दशमलव आठ प्रतिशत रहेगा ये इस साल के लिए, ये सरकार का लक्ष्य है। और सरकार बड़े खर्चे करने से परहेज नहीं कर रही है और कह रही है कि रोड मैप तैयार है 2025-26 के लिए वित्तीय घाटे को काबू में लाने के लिए, लेकिन इस वक्त जरूरत है इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्चा करने की और सरकार उस जिम्मेदारी को उठाने के लिए आगे तैयार है। कैपिटल एक्सपेंडिचर का Budget 35% से बढ़ाना सरकार का ये कमिटमेंट दिखाता है। इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए और ज्यादा पुश देने के लिए डीएफआईज के गठन की बात की गई है। इनकम टैक्स से रिलेटेड मामलों में काफी हद तक करदाताओं को आसानी हो, इसके लिए बहुत कुछ उपाय करने की बात सरकार ने कही है, वित्त मंत्री ने कही है। सबसे बड़ी बात यह कि तीन साल से पुराने मामले अब नहीं खोले जाएँगे जो अब तक छह साल के हुआ करते थे। इनविट और रीट्स के लिए भी कई सारे ऐलानों की घोषणा की गई है जहाँ पर उन्हें राहत मिलती हुई दिखेगी। और कृषि के लिए पौने दो लाख करोड़ रुपए के आसपास का आवंटन इस Budget में किया गया है। तो इस Budget में उन सभी लोगों का ध्यान रखा गया है जो इस Budget से प्रभावित होते हैं और यही वजह है कि आप देख सकते हैं बाजार जबरदस्त उछाल दिखाता हुआ Budget वाकई में नेवर लाइक बिफोर ऐतिहासिक ये बेहतरीन Budget है, जहाँ वित्त मंत्री ने बिना मतलब के टैक्स लगाने से परहेज किया है, बिना मतलब के प्रोविजंस बदलने से परहेज किया है, ग्रोथ के लिए आउटलुक साफ बताया है, सरकार का कमिटमेंट बताया है कि सरकार किस दिशा में आगे बढ़ना चाहती है और क्या करना चाहती है। तो ये हैं वो सारे प्रावधान जो अब तक Budget के लिए आए। तो।